हीरानंदानी एक बिजनेसमैन है। आरोप ये है कि उनको अपना पासवर्ड और पार्लियामेंट का जो यूज़र नेम और पासवर्ड उन्होंने दे दिया था और हीरानंदानी की तरफ से आरोप ये है कि उन्होंने सवाल सरकार से पूछे थे और अपना पासवर्ड उनको दिया था, इससे राष्ट्रीय सुरक्षा को खतरा भी हो सकता था, ऐसा आरोप। हालांकि अपने बचाव में mahua Moitra कहती हैं कि उनके बहुत करीबी दोस्त है हीरानंदानी और वो रिमोट एरिया में रहती हैं, इसलिए वो सारे सवाल जो थे वो उनके पूछे उनके द्वारा पूछे गए थे। इसमें पासवर्ड और कीबोर्ड, पासवर्ड और यूज़र नेम की कोई बात नहीं है। बहुत सारे एमपीज हैं जिनके स्टाफ के लोग पासवर्ड और यूज़र पासवर्ड और यूज़र नेम जानते हैं और वही ऑपरेट करते हैं। लेकिन सवाल है कि एमपी के जो निजी स्टाफ है उनको पासवर्ड और यूज़र नेम पता हो वो अलग बात है। देश के एक व्यवसायी को, एक बिजनेसमैन को एक सांसद अपना यूज़र नेम और पासवर्ड दे दे वो एकदम अलग बात है। आपको इस, कुछ युवा भी हैं जानने, आपको इस मसले में क्या लगता है, जानकारी है?
सर देख, हाँ, थोड़ी बहुत जानकारी है। ये अपने आप में बहुत, अगर देखा जाए तो एक विचित्र सी घटना हुई है। mahua Moitra को साढ़े चार साल तक एक तरीके से फ्रेम किया गया, चार साल तक फ्रेम किया गया कि वो पीपल वॉइस हैं, लगातार लोगों के हितों के सवाल पूछ रही हैं, और आप कहते हैं बोलने का मौका नहीं मिला। अगर आप यहाँ पे भी लोगों से पूछ लें कि tmc के कितने सांसदों का नाम लोगों को पता है, तो उनमें से मैक्सिमम लोगों को दो, अगर उनकी जो टेलीविज़न स्टार हैं उनका नाम हटा दिया जाए तो एक mahua Moitra का ही नाम पता होगा। यानी कि वो इतना बोली हैं, अच्छा बोली हैं, बुरा बोली हैं, ये जनता अपने आप में तय करती है। लेकिन एक प्रश्न जो बहुत बड़ा उठ गया है कि संसद में क्या आप पैसे लेके बोलेंगे? संसद में एक व्यापारी को लाभ देने के लिए क्या आप दूसरे व्यापारी का इस्तेमाल करेंगे, दूसरे व्यापारी को नीचा गिराएंगे? हमने देखा था कि जब हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई थी उसके बाद लगातार जो है एक विपक्ष जो है पूरा का पूरा एक साथ हुआ था, अडानी समूह के खिलाफ हुआ था। आप मान सकते हैं कि हाँ चीज़ें अडानी ने गलत की होगी, लेकिन एक व्यापारी वर्ग को लाभ दिलाने के लिए इस तरीके से लगातार उस चीज़ को पुट ऑन करना, कहीं ना कहीं देश की संसद, जो कि इस देश की सबसे बड़ी पंचायत है, हम लोकतंत्र का सबसे बड़ा मंदिर कहते हैं उसे, उसका अपमान किया गया है। और जो एथिक्स कमेटी है जिन्होंने इसकी पूरी डिटेल्ड रिपोर्ट की है, छः महीने का ही वक्त रह गया था, आप ही ने बताया, छोड़ भी देते तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती। और अभी दोबारा मेरे को नहीं लगता कि छह महीने छह महीने के भीतर पहले ही mahua Moitra की सीट पर चुनाव भी होंगे, अब तो छह महीने बाद ही चुनाव होंगे। तो ये जो सदस्यता रद्द हुई है ये कानूनी प्रक्रिया के अनुसार ही रद्द हुई है, और आपको लगता है कि गलत है तो इस देश के अंदर बहुत सारे सरकारी इंस्टीट्यूशंस हैं, आपको उनका दरवाज़ा खटखटाना चाहिए। एक व्यापारी को, मतलब कि दिल्ली के अंदर एक मामला हुआ था, हम सबके ध्यान में है, जब शीला दीक्षित की सरकार पहली बार यहाँ गई थी और 20 या 21 लोगों को पार्लियामेंट संसदीय सचिव बनाया गया था आम आदमी पार्टी की तरफ से, उसमें भी ये एक मुद्दा उठा था कि लाभ का पद है ये। तो सोचिए उस वक्त उन सभी विधायकों के ऊपर तलवार, मतलब सनी, समझाना जो मैं चाह रहा हूं कि उस वक्त लाभ के पद में सबके सबके ऊपर जो है गिरफ्तारी का, मतलब सबकी सदस्यता जाने का खतरा मंडरा गया था।
ना वो वो
ये तो आंतरिक मामला है, ये तो सबके नोटिस में है, यहाँ पे तो सारी चीजें छुप छुप के हुई हैं।
सवाल नहीं नहीं बात ये है, सवाल ये कहा जा रहा है कि तीन बैठक हुई, तीन बैठक में एथिक्स कमेटी ने फैसला ले लिया।
हाँ हम्म हम्म हम्म
mahua Moitra को एथिक्स कमेटी में बोलने का मौका नहीं मिला।
हम्म
एथिक्स कमेटी का अब mahua Moitra विपक्ष का कहना है, एथिक्स कमेटी का कहना है कि वो इतने तैश में आ गई, इतने गुस्से में आ गई कि उन्होंने अपना पक्ष रखा ही नहीं।
हम्म बिल्कुल ये हम्म
दूसरी बात यह है, अगर दो लोग, देखिए क्रोनोलॉजी ऑफ इवेंट्स आप देखेंगे तो एक आदमी जो mahua Moitra का बहुत नज़दीकी था, जिनके साथ वो वो लोग रहते थे, उनमें विवाद हुआ, दोनों अलग हो गए, कुत्ते को लेकर झगड़ा हुआ।
हम्म हम्म
उसके बाद उस आदमी ने, जो कि वकील भी हैं, उन्होंने एक शिकायत सीबीआई को की। अगले ही दिन वही शिकायत एक एमपी जिनके साथ 36 का आंकड़ा mahua Moitra से शुरू से है, वो एमपी शिकायत करते हैं लोकसभा अध्यक्ष को। उसके अगले दिन इसके बाद कार्रवाई शुरू हो जाती है, कमेटी तुरंत बैठक कर लेती है और हीरानंदानी और देहाद्री जो वकील हैं उनसे mahua Moitra को क्रॉस क्वेश्चनिंग का मौका नहीं मिलता। वो जो आरोप लगाते हैं, एफिडेविट लगाते हैं, उसको मान लिया जाता है।
हम्म। सर देखिए, ये सारी ना सीरीज ऑफ इवेंट्स वगैरह सब बता के ना एक बढ़िया कहानी बनाने के लिए तो बहुत अच्छी चीज़ है ये, लेकिन रियलिटी ये है कि पॉलिटिशियंस को एक तो अपने राज किसी को नहीं बताने चाहिए, और दूसरा ऐसा कौन सा आपका सगा आदमी था जो एक कुत्ते की लड़ाई के लिए आपके खिलाफ हो गया।
नहीं नहीं, वो तो नहीं, उनके निजी रिश्ते थे, उस पर मैं नहीं जाना चाहता।
मसलन आप, हाँ, आ, आप ये समझिए, नहीं, एक एक कुत्ते की वजह से, एक बहुत ज़्यादा प्यार करते हो आप उस पेट से, लेकिन एक पेट की वजह से आपकी राजनीतिक ज़मीन में खाई एक व्यक्ति खोद दे तो वो आपका कैसा सगा था, पहली बात तो ये। दूसरी चीज़, जहाँ तक मेरे नॉलेज में है, हीरानंदानी की तरफ से एक लेटर भी जारी हुआ था जिसमें उन्होंने इस चीज़ को एक्सेप्ट भी किया है। सेकेंडली, अगर आपको लगता है कि एथिक्स, आपने देखा होगा, वो सबने देखा है, एएनआई शायद बाहर था और एएनआई ने mahua Moitra से सवाल पूछने की कोशिश की थी जब वो एथिक्स कमेटी, जहाँ पे ये पूरी एथिक्स कमेटी बैठी थी, उससे वो बाहर निकल रही थी रूम से। जब वो मीडिया के सामने इस तरीके से तैश में थी, तो आप सिर्फ कोशिश, आप इमेजिन कर लीजिए अंदर वो कितना तैश में होंगी।
इसका मतलब नहीं नहीं, मैं मैं ये कह रहा हूँ कि आपको ऐसा लगता है कि गलती mahua Moitra की थी और सजा जो मिली है ठीक है।
हम्म, हम्म, हाँ। सार्वजनिक सार्वजनिक मंचों पे Mahua Moitra एक संसद के, सांसद के रूप में क्या, एक व्यक्ति के रूप में भी कई बार अपना आपा खो चुकी हैं, कई बार वो debates में निकल, हाँ तो इस, इसका, हाँ,
अरे आपा खोना नहीं बड़ी बात है, मैं ये कह रहा हूँ कि उनके खिलाफ जो कार्रवाई हुई उसको आप ठीक मानते हैं गलत?
अगर आप अपना पक्ष ढंग से नहीं रख पा रहे हैं एथिक्स कमेटी के सामने और फिर आप कहें कि मैं बेगुनाह हूं, आपको अपना पक्ष रखना चाहिए था, मजबूती से रखना चाहिए था। आपको एथिक्स कमेटी ने बुलाया था, आप तैश में बाहर निकली या आपने अपना पक्ष नहीं समझाया, तो इसमें भी संपूर्णता आपकी ही गलती है। हाँ।
चलिए ठीक है, आप क्या मानते हैं?
जो ये हुआ है mahua Moitra के साथ एक तरह से सही हुआ है। प्रभात जी ने जैसे बताया कि जो इनके साथ हुआ पिछले हीरानंदानी की अगर बात देखें ना तो ये पांच सेक्टर में मतलब कि इंटरेस्टेड है, जिनका मेन का है रियल इस्टेट हो गया, पेट्रोलियम हो गया।
Mahua Moitra ये कहती है कि मैंने जो भी मामले उठाए थे वो कोई भी मामले ऐसे नहीं थे जहां हीरा नंदानी का और अदानी का कोई टकराहट थी या स्टेक था। वो अदानी से सवाल पूछने का फैसला मेरा था। मेरा mobile number, user name, password में वो कहती हैं कि मोबाइल नंबर आपका होता है, जब आप सबमिट करते हैं क्वेश्चन तो ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पे आता है। तो उन्होंने कहा हर बार वहाँ मोबाइल नंबर मेरा था, ओटीपी।
मेरे नंबर पर आया और मैंने उस क्वेश्चन को ओके किया है, अब वो टाइप करे कोई, भेजे कोई किसी के ऑफिस से।
अब इस पे सोचने वाली बात है, क्योंकि जैसा कि एथिक कमेटी की बात हुई थी तो उसमें उनको अपना पक्ष रखना चाहिए था, तो ये कहीं ना कहीं उनकी mahua Moitra के एक डिफ़ॉल्ट रहा है या फिर कमी रही कि उन्होंने अपना पक्ष अच्छे से नहीं रखा है सामने।
एक बार तो ये भी बात आई ना कि इंडिया के बाहर से भी कुछ सवाल पूछे गए हैं आईपी एड्रेस में।
चलिए, हाँ बात वही तो बात है, मैं तो बात कर, अरे मैं सब बात कहता हूँ।
आप सर ये बात कह रहे हैं, आप ये बात, हाँ ये हाँ हाँ।
यूजर जो एथिक्स कमेटी ने अपनी रिपोर्ट पेश की है उसमें यह भी जिक्र किया है कि भारत के बाहर से उसमें लॉगिन किया गया है और देश के अलग-अलग हिस्सों से भी बहुत कम समय में, बेंगलुरु जैसी जगह से, शायद दुबई का भी नाम है, 104 पेज की रिपोर्ट है, मैं अभी पूरा नहीं पढ़ पाया हूं, लेकिन उसमें यह जरूर आरोप लगा है कि अलग-अलग जगह से लॉगिन हुआ है और देश के बाहर से भी हुआ है। इसलिए एक एमपी जिसके पास बहुत तरह की ऐसी सूचनाएं यूज़र नेम और पासवर्ड के जरिए रहती है जो कि बहुत राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़ी हुई है, इसलिए कमेटी ने जो रिकमेंडेशन की है न सिर्फ उनके बर्खास्तगी की है, की है बल्कि उनके खिलाफ कड़ी कानूनी कार्रवाई की भी की है।